नमस्कार, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है, मैं सनेल अदूबे आपको मिर्च का सालन बताऊंगी जिसके लिए मैंने पानी बॉयल करने को रख दिया है, उसमें मैंने फिट किरी डाल दिया है और मैंने अपनी मिर्चों को डाल दिया है सॉफ्ट होने के लिए देखे मैंने कट किया इसके बीज नहीं निकाले है बाब में निकालूंगी 5-7 मिनट अपनी मिर्च को सॉफ्ट होने दूंगी उसके बाद इसमें पूनी हुई मुमफली और भूने हुए चने का पाउडर मसाले स्टफ करूंगी पिर्चे हमारी बॉयल हो गई मैं उसे ठंटा करने को रगदी हूँ बाद में इसके अंदर से हम बीज निकाल लेंगे बॉयल आलू कर रखा है हमने 3 बड़ी साइज का इसको मैश कर दिया है और रोस्टेड मुमफली मैंने लिया है थोड़ा सा धनिया की पति और 100 ग्राम मैंने बेशन ले रखा है जिसका मैं बैटर बनाऊँगी थोड़ा सा हम हींग डाल देंगे अपने बेशन में तक तक मैं फ्राई पैन में तेल डालका अपने आलू के मैश को थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे तिल जीरा इन चीजों का हम सड़का मारे में यह हमारे पास रोस्टेड बी रहा है मैं उसे बांच में डाल दूँगी अब मैं अपने आलू को डाल ले रही हूँ और आलू को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे इसमें हम थोड़ी हलोडी मसारे डालेंगे पहले मैं नमक डाल दे रही हूँ कश्मीरी मिर्च वन टेबली स्पूम कश्मीरी मिर्च हमारी सर्फ कलर देती है इसलिए मैं एड़ कर रही हूँ क्योंकि इसमें तीखापन नहीं है हम मसारे डालेंगे वन टेबली स्पूम और ग्रीन री के लिए मैं इसमें एड़ कर दूँगी अपनी धनिया एक छोटा चम्मच हम बेशन दी डाल दे रहे हैं ताकि बेशन इसी में भून जाएगा स्टफिंग में तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा हमारी आलू बुन चुकी है अब मैं जाय सॉस कर दूँगी और इसे मिक्स कर दूँगी आपस में इसके लिए हम थोड़ा सा अचार मसाला यूज करेंगे या आप खटा तोई भी चीप यूज कर सकते हैं चार मसाले हो गए नीबू हो गए हमारा मसाला ठंधा हो गया है और मैंने बीच निकाल दिया है अच्छी तरह से अब इसमें हम स्टफ करेंगे अपने आलो जो मैंने बना रखा है आप इस तरह स्टफिंग कीजिए और इसे धीमे धीमे स्टफ करके अच्छे से अपने शेप में जिस शेप में थी उसी शेप में कर दीजिए इसी तरह हम सारे मिर्चों को स्टफ कर देंगे हमने तेल डाल दिया आधे चमस और अपनी मिर्च को मैंने रख दिया है पैन में और इसे उलर फलटकर हम फुक्पांच मिर्च सेख लेंगे ताकि हमारे मिर्च का कच्छापन खतम हो जाए दस बारा पादाम, दो टमाटर, ती नीच अद्रक, दो चमच मुमफली, खस खस इन चीजों का हम पेस्ट बनाएंगे पैसी मसाले में हम एट कर देंगे अपना गरम मसाला और करी पाउडर, चार पांच लॉंग, जो मैंने नमक लिया, सब चीज़ें हमें एक साथ डाल दे रहेंगे थोड़े से मैंने तिल रखें, रोस्टर इसे भी डाल दोंगी और इन चीजों का हम बारी पेस्ट बना लेंगे हमारे अच्छे सी तर चुकी है मिर्च, अब मैं इसे धीमे धीमे निकाल लूँगी और हम एड करेंगे, ओयल इसी पैन में ओयल हम डालेंगे, दो चमच बड़े बारा ओयल गरम हो गया हम आधी चमच राई डालेंगे हम इसमें लहसुन प्याज का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करेंगे इसमें हम हींग डाल लहे हैं और अपने मसाले को रिच बनाने के लिए मैंने ड्राई प्रूप्स कर इस्तेमाल किया है अब हम एड करेंगे अपने मसाले को मसाले में मैंने सब कुछ मिला रखा है और नमक भी इसी ने एड किया है इसे हम चला कर अच्छी तरह थून देंगे साथ से आठ मिनट रख्रूट सोने के कारण इस मसाले में काफी चिकना हट है देखिए हमारा मसाला अच्छे से बुन दिया है हम इसे स्लो आज में बुनेंगे क्योंकि जो ड्राइफ्रूट्स हैं वो अपने नेचुरल ओयल स्लो आज में ही बाहर निकालते हैं अब इसमें मैं 400 ml पानी डाल दूंगे पानी डालेंगे और हम इसे मिक्स कर लेंगे इसे हम 5-7 मिनट फिर बॉयल कर देंगे अब आज आज आप तेज भी कर सकते हैं तो 3 मिनट में आपका मसाला बॉयल हो जाएगा असलो में करेंगे तो 5 मिनट लग जाएगा हमारा मसाला बॉयल हो रहा है, मैंने मखाने रखे हैं आधी कटोरी, मैं इस मखाने को भी इस मसाले में एड़ कर दूँगी और मसाला में ये मिक्स हो जाएंगे और सोब कर लेंगे मसाले को अच्छी तरह से हमारे मिर्च का सालन तयार है, मैं इसे सर्व करना स्टार्ट करूँगी धीमी धीमी हम मिर्च को उठाएंगे और मसाले को अपने बॉल में डालेंगे मैंने मखाने और ड्राइफ फ्रूट्स में बना मिर्च का सालन तयार कर दिया है और इसे मैंने सर्व कर दिया है उपर से मैंने धनिया गार्णिश की है अगर आपको हमारे मिर्च के सालन बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलूँगी थैंक्यो